Hello guys, welcome back to my channel Messi paper by K S. तो यहाँ पे आज का जो video है उसमें मैं बता दूँ आप लोगों को कि जो Sindhu ghati ki sabhyata जो चैप्टर कंप्लीट हो चुका था, उसके बाद एक टेस्ट video था आप लोग का जिसमें 50 क्वेश्चंस थे और आंसर आपको खुद से करना था। तो उसी टेस्ट का आज मैं आप लोगों को आंसर बताने वाली हूँ। तो आप लोग भी अब मैच कर सकते हैं कि आप लोगों ने कितना सही करा है, कितना नहीं, कितना गलत हुआ है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं video को। तो चैप्टर का नाम है Sindhu ghati ki sabhyata, जिसका पहला क्वेश्चन है हड़प्पा संस्कृति के अवशेष कहाँ पर स्थित है? तो हड़प्पा संस्कृति के अवशेष पाकिस्तान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, पशु आकृति युक्त मोहरे कहाँ पाई गई है? तो पशु आकृति युक्त मोहरे मोहनजोदड़ो में पाई गई है। नेक्स्ट है 3 नंबर, मेसोपोटामिया सभ्यता किस देश की है? तो मेसोपोटामिया सभ्यता इराक की है। नेक्स्ट आते हैं फोर्थ नंबर, मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति किस माध्यम में बनी है? तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति धातु से बनी है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 5, तांबे का हंस कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो तांबे का हंस लोथल से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6, किस सभ्यता के अंतर्गत भूरे रंग की मिट्टी के बर्तन बनते थे? तो झांगर सभ्यता के अंतर्गत भूरे रंग की मिट्टी बन, आ, मिट्टी के बर्तन बनते थे। नेक्स्ट आते हैं 7 नंबर, किस सभ्यता के अंतर्गत सर्वप्रथम मिट्टी के बर्तन के चिन्ह प्राप्त हुए हैं? तो क्वेटा सभ्यता है जिसके अंतर्गत मिट्टी के बर्तन के चिन्ह प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट आते हैं 8 नंबर, लोथल कहाँ स्थित है? तो लोथल भारत में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, सिंधु सभ्यता की लिपि क्या थी? तो सिंधु सभ्यता की जो लिपि थी वो चित्र लिपि थी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 10, सिंधु सभ्यता में मुख्य रूप से क्या प्राप्त हुआ है? तो सिंधु सभ्यता में मुख्य रूप से वास्तुकला प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट 11 नंबर, नटराज की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो नटराज की मूर्ति मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। नेक्स्ट आते हैं 12 नंबर, सिंधु सभ्यता के बर्तन पर कौन सा रंग चढ़ाकर पकाया गया है? तो सिंधु सभ्यता के अंतर्गत लाल रंग चढ़ाकर पकाया गया है। नेक्स्ट आते हैं 13 नंबर, लोथल का उत्खनन कब हुआ था? तो लोथल का उत्खनन उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था।
नेक्स्ट आते हैं फोर्टीन नंबर, सिंधु सभ्यता के बर्तनों पर किस रंग की चित्रकारी की गई? तो सिंधु सभ्यता के बर्तनों पर काले रंग की चित्रकारी की गई और उसको आ, लाल रंग से रंग कर पकाया जाता था, जिसपे काले रंग की चित्रकारी की जाती थी। जो सिंधु सभ्यता में जो बर्तन बने, बर्तन बनाने के बाद पहले लाल रंग से रंगा जाता था, फिर उसको पका के उस पर काले रंग से चित्रकारी की जाती थी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हड़प्पा सभ्यता में पक्की मिट्टी की मूर्तियों का निर्माण किस विधि से किया गया? तो चिकोटी है विधि, जो विधि से किया गया उसका नाम है चिकोटी। हड़प्पा सभ्यता में पक्की मिट्टी की मूर्तियों का निर्माण चिकोटी विधि से किया गया। नेक्स्ट आते हैं सिक्सटीन नंबर, मोहनजोदड़ो की युवा नृत्यांगना की मूर्ति किस माध्यम में बनी है? तो मोहनजोदड़ो की युवा नृत्यांगना की मूर्ति कांस्य माध्यम से बनी है, कांस्य से बनी है। नेक्स्ट आते हैं सेवेंटीन नंबर, हड़प्पा संस्कृति का विशाल स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? स्नानागार मतलब नहाने का स्थान। तो हड़प्पा संस्कृति का विशाल स्नानागार मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट आते हैं एटीन नंबर, Sindhu ghati की पुजारी की मूर्ति किससे बनी है? तो Sindhu ghati की पुजारी की मूर्ति, मूर्ति चुनार पत्थर से बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, Sindhu ghati की विशाल सॉरी Sindhu ghati की शिला पर किसकी आकृतियां उत्कीर्ण है? तो Sindhu ghati की शिला पर पशुपतिनाथ की पशुपति नाथ और पशु की आकृतियां उत्कीर्ण है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हड़प्पा से प्राप्त पुरुष नर्तक का धड़ किससे बना है? तो हड़प्पा से प्राप्त पुरुष नर्तक का धड़ टेराकोटा से बना है। नेक्स्ट ट्वेंटी वन नंबर, सिंधु कालीन भवनों के निर्माण में किनका प्रयोग हुआ है? तो सिंधु कालीन भवनों के निर्माण में पक्की ईंट का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट ट्वेंटी टू नंबर, पत्थरों का प्रयोग किस काल के भवनों में नहीं किया गया है? तो पत्थरों का प्रयोग सिंधु काल सिंधु काल के भवनों में नहीं किया गया है। मतलब सिंधु काल में जो भवन बने थे, सिंधु सभ्यता में जो भवन बने थे उसमें पत्थरों का प्रयोग नहीं किया गया था। मैंने पहले भी जब मैं पढ़ाई थी तो मैं आप लोगों को बताया था कि उस सिंधु काल में जितने भी भवन, जितने भी भवन मतलब घर जिसमें लोग रहते थे वो सब बने थे, तो उसमें पत्थर का प्रयोग नहीं किया गया था।
नेक्स्ट आते हैं ट्वेंटी थ्री नंबर, स्वर प्रथम, स्वर नहीं होगा सर्व होगा। सर्वप्रथम 1875 ईस्वी में कौन हड़प्पा संस्कृति को प्रकाश में लाया था? तो सर कनिंघम, जिन्होंने हड़प्पा संस्कृति को प्रकाश में लाया था। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 24, दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज कब की? तो दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज 1921 में की थी। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 25, Sindhu घाटी से प्राप्त मूर्तियों में बहुतायत संख्या में नारी की मूर्तियां में कौन सा भाव प्रकट था? तो सिंधु सभ्यता से प्राप्त मूर्तियों में बहुतायत संख्या में नारी की मूर्तियों में आ, के चेहरे पर कुरूपता का भाव प्रकट था। ठीक है, उस समय जो मूर्तियां बनती थी नारियों की, और ज़्यादातर नारियों की ही मूर्तियां बनी हैं जिसमें कुरूपता का भाव दिखाया गया है। नेक्स्ट आते हैं ट्वेंटी सिक्स, सिंधु सभ्यता का समूचा क्षेत्र किस आकार का है? तो सिंधु सभ्य सिंधु सभ्यता का समूचा क्षेत्र त्रिभुजा आकार का है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति मेसोपोटामिया की सुमेरियन सभ्यता में हुई है, यह कथन किसका है? तो यह कथन जॉन जॉन मार्शल का है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, सिंधु सभ्यता का संबंध किस काल से है? तो सिंधु सभ्यता का संबंध अर्ध ऐतिहासिक काल से है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, सिंधु सभ्यता के समय की पहली सबसे सिंधु सभ्यता के समय की पहली सबसे पहले खुदाई किस स्थान पे हुई? सिंधु सभ्यता के समय की सबसे पहली खुदाई किस स्थान पे हुई? तो सबसे पहले जो खुदाई हुई थी वो हड़प्पा में हुई थी। नेक्स्ट आते हैं थर्टी नंबर, सिंधु सभ्यता का एक स्थल रोपड़ किस नदी के किनारे स्थित है? तो सतलज नद, सतलज नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, यह कौन सा सेंधव है जहां के सर्वाधिक मात्रा में अभिलेख युक्त मुहरे की प्राप्ति हुई है? तो लोथल है जहां पे जहां के सर्वाधिक मात्रा में अभिलेख युक्त मोहरे की प्राप्ति हुई है। नेक्स्ट आते हैं थर्टी टू नंबर, त्रिमुखी भगवान शिव की आकृति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो त्रिमुखी भगवान शिव की आकृति मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है।
और इस त्रिमुखी में जो भगवान दिखाया गया वो ब्रह्मा, विष्णु, महेश को दिखाया गया है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत के सर्वप्रथम किस स्थान की खुदाई हुई है? ठीक है, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत में सर्वप्रथम किस स्थल, सॉरी स्थान नहीं होगा, किस स्थल की खुदाई हुई है? तो रोपड़ की खुदाई हुई है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, किस हड़प्पा स्थल से सोने के ढेर और चांदी की थाली प्राप्त हुई है? तो मोहनजोदड़ो से ही, मोहनजोदड़ो स्थल से सोने के ढेर और चांदी की थाली प्राप्त हुई है। Next question number thirty five, Sindhu सभ्यता की पुरातात्विक खुदाई के आधार पर किस स्थल से घरों के अंदर कुएं के साक्ष्य मिले हैं? तो जो कुएं के साक्ष्य मिले हैं वो कालीबंगा स्थल है जहां कुएं के साक्ष्य मिले हैं घरों के अंदर। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, सेंधव लोगों के द्वारा किन वृक्षों को पवित्र मानकर उसकी पूजा की जाती थी? सेंधव मतलब Sindhu ghati ki sabhyata ही होता है, ठीक है। तो आ, Sindhu ghati ki sabhyata में जो लोग रहते थे वो किस पेड़ को पवित्र मानकर उसकी पूजा करते थे? तो पेड़ का नाम है पीपल का पेड़ और बबूल का पेड़, ये दो पेड़ है जिनकी वो पूजा करते थे। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, सिंधु वासियों के सबसे महत्वपूर्ण देवता कौन माने जाते हैं? तो सिंधु वासियों के सबसे महत्वपूर्ण देवता पार्वती माने जाते हैं। Next question number thirty eight, Harappa संस्कृति में बहुसंख्यक मोहरे किस चीज से निर्मित है? तो हड़प्पा संस्कृति में बहुत सख्त मोहरे सेलखंडी से निर्मित है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, हड़प्पा कालीन मोहरों पर सर्वाधिक किस पशु का चित्र किया गया है? तो सबसे ज़्यादा जो पशु का चित्र अंकित किया गया है वो है एक श्रृंगी बेल, ठीक है, एक श्रृंगी बेल पशु का चित्र किया गया है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, हड़प्पा से प्राप्त मोहरे पर सर्वाधिक किस आकृति के मोहरे प्राप्त हुए हैं? तो वर्गाकार आकृति के मोहरे प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, मोहनजोदड़ो की पशुपति पशुपति मुद्रा पर कौन सा पशु समूह अंकित है? ठीक है, जो पशु पशुपति का जो मुद्रा है, ठीक है, मोहरे, मुद्रा यानी मोहरे भी कह सकते हैं, तो उसके अगल बगल आप देखेंगे चार पशु अंकित है। तो वही पूछ रहा है कि कौन से आप पशु का समूह अंकित है? तो जो पशु का समूह अंकित है वो है व्याघ्र, हाथी, गेंडा और भैंसा। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, हड़प्पा कालीन मूर्तियों का निर्माण किस प्रकार की मिट्टी से किया गया था? तो हड़प्पा कालीन मूर्तियों का निर्माण पक्की मिट्टी से किया गया था। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, योगी साधु की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो योगी साधु की मूर्ति मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। नेक्स्ट फोर्टी फोर नंबर, हड़प्पा काल की ईंट किस मिट्टी से बनी होती थी? तो हड़प्पा काल की मीट जलोढ़, जलोढ़ मिट्टी है, मिट्टी का नाम है जलोढ़, तो जलोढ़ मिट्टी से बनी होती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45, हड़प्पा काल की दीवारों को बनाने के लिए किस प्रकार की ईंट का प्रयोग किया गया था? तो एल प्रकार की ईंट का प्रयोग किया गया था। जो ईंट जो दिखती थी वो एल, एल के शेप में दिखती थी। नेक्स्ट आते हैं फोर्टी सिक्स नंबर, किस स्थल में मकान के फर्श को बनाने के लिए अलंकृत ईंटों का प्रयोग किया गया? ठीक है, किस स्थल में? तो जो कालीबंगा जो स्थल है उसको बनाने, उसके फर्श को बनाने के लिए अलंकृत मतलब डिजाइनदार ईंटों का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, भारत में चांदी का प्रयोग सर्वप्रथम किस काल में माना जाता है? तो भारत में सर्वप्रथम चांदी का प्रयोग सिंधु काल में माना जाता है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, हड़प्पा से कुल कितने अन्नागार प्राप्त हुए हैं? तो हड़प्पा से कुल बारह अन्नागार प्राप्त हुए। अन्नागार मतलब जहाँ अनाज रखा जाता है, ठीक है, तो बारह अन्नागार प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट आते हैं फोर्टी नाइन नंबर, भारत में विशालतम हड़प्पा कालीन बस्ती कौन सी है? ठीक है, सबसे बड़ा हड़प्पा कालीन बस्ती कौन सी है? तो धोलावीरा, भारत में धोलावीरा जो है विशाल हड़प्पा कालीन बस्ती मानी जाती है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, मेसोपोटामिया की सबसे पुरानी जाति कौन सी है? तो मेसोपोटामिया की सबसे पुरानी जाति सुमेरियन है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ आज के वीडियो में इतने ही फिफ्टी क्वेश्चंस जो मैंने टेस्ट लिए थे उसके सारे आंसर्स ये रहे। आप मैच जरूर कीजिएगा, अगर आपने वीडियोस देख के खुद से टेस्ट करने की कोशिश की तो आंसर भी मैच कीजिएगा कि कितना सही होता है। एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। एंड पसंद आया तो प्लीज़ फ्रेंड्स ज़रूर लाइक कीजिए, क्योंकि आप लोग वीडियोस तो देखते हैं पर लाइक बिल्कुल नहीं करते, कमेंट भी बहुत कम, मतलब बहुत मेहनत लगती है। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि हाँ, जब मैं मेहनत, मुझे मेहनत लग रही है करने में तो थोड़ा तो बस आप एक लाइक कर ही सकते हो। आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक भी कर लीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन जो भी है जितने भी है बैक टू बैक मिलते रहें। तो फ्रेंड्स फिर मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो आपका नया चैप्टर का स्टार्ट होगा, तो वीडियोस देखिएगा ज़रूर। नए चैप्टर के बारे में पढ़ाऊँगी मैं आप लोग से।
तो देखते हैं, फिर मिलते हैं आपसे कल के वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। नमस्ते।